अगर आप जीवन में यशस्वी होना चाहते हो, अगर आप जीवन में सक्सेस प्राप्त करना चाहते हो तो महनत करनी पड़ती है दिड़ता से जीना पड़ता है, determination से जीना पड़ता है, धीरज रखना पड़ता है, patient बनना पड़ता है और यदि इन सब का पालन भी करो तब भी कई बार जीवन में चुनोतिया आती है चैलन्ज आती है हम फेल हो जाते हैं हम गिर जाते हैं और निराश हो जाते हैं सकसेस का, यश का सबसे बड़ा शत्रू है निराशा यदि निराश हो जाओगे तो सब कुछ खो बैठोगे जब भी निराश हो जाना तो बस मा जिराफ को याद कर लेना है जब मा जिराफ अपने बच्चे को जन्द देती है तो माता जिराफ बड़ी उंची होती है और बच्चा उचाई से जोर से जमीन पर गिर जाता है और जैसे बच्चारा समझने का प्रैत्म करता है कि मैं कहां गिर गया तब तक वो मा उस बच्चे के उपर खड़ी रहती है और उसको बच्चोर से लात मारती है उरते हुए बच्चा जाकर कहीं हो गिर जाता है और बस अपनी सुदबुद दुबारा इकटा करने का प्रैत्म करता है फिर मा उसके उपर आका खड़ी रहती है और दुबारा एक बड़ी चोर से लात मारती है बच्चा समझ जाता है कि यदि मैं कुछ न करूँ न तो लात खाते रहना पड़ेगा अपने बड़े ही कमजोर पैरों पर खड़े रहने का प्रैत्म करता है उजिराफ का बच्चा दुबारा मा आकर उसको लात मारती है बच्चा फिर गिर जाता है और समझ जाता है कि यदि मैं खड़े रहकर भागू नहीं तो बस लात खाते रहना पड़ेगा जिराफ का ये बच्चा टेजी से भागने का प्रयत्म करता है और तभी मा आकर अपने बच्चे को चूमती है अलिंगन करती है मा जिराफ भली भाती जानती है कि जंगल में बड़े खुखार पशु है शेर, लोमडी, इत्यादी जो नवजात प्राणियों का मास बड़ा पसंद करते है और मा जिराफ तो बच्चे के साथ उस शेशु के साथ हमेशा नहीं रह सकती तब अगर वो बाहर चली जाए तो इस बच्चे की रक्षा कौन करेगा इसलिए सबसे पहले जैसे उसका जन्म होता है उसको लात मारती है ताकि वो उठना सीखे दुबारा लात मारती है ताकि उसे उठने की जो क्रिया है वो याद रहे दुबारा लात मारती है ताकि केवल उठे नहीं दौड़ना प्रारंब करे जीवन में कही बार चुनोतिया आएंगी चैलेंजेस आएंगी और हम गिरेंगे हम फेल होंगे लेकिन मा जिराब और उसके बच्चे को याद कर लेंगे जब भी चुनोतिया आएं जब भी चैलेंजेस आएं जितनी बार भी आप गिरो उठना सीखो उस बच्चे से उठना सीखो उठके खड़े रहना सीखो खड़े रहके भागना सीखो अगर उठोगे खड़े रहोगे भागना सीखोगे तब यश सक्सेस के उँचे से उँचे शिखर पर पहांचना सीखोगे